हेलो गाइस वेल्केम एक टो मैं यूट्यूब चैनल में आप सभी का पेट से स्वागत करता हूं तो दोस्तों जैसे कि आप सभी लोग देख रहे होंगे मेरे हाथ में हैं यह दो अंडे यह जो अंडे है आज जो हमाई एक्सप्रेमेंट होने वाला है इन अंडों को पर नहीं तो आप सोच रहे हैं तो आई हम आपको वीडियो में आगे बताते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप सभी देख रहोंगे जो अंडे का कलर रही हो चुका है रैड तो यह ऐसा क्यूंतों बता दूं कि हमने इस अंडे को र विनेगर यह वही विनेगर जो चाओमीन के अंदर डाली जाते हैं जो पान की तरह दिखने में होती है तो दोस्तों जो आप देख रहोगी हमने एक अंडे को चोबिस घंडे के लिए कोई रेक्शन नहीं हुआ है तो अब हम इसी अंडे को विनेगर के साथ 24 घंडे के जो आप वह जो इसका रिजल्ट होगा बिल्कुल देखने में अगर आप हमारे चैनल में नहीं है तो फटा फट जाके चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेरकना बिल्कुल भी नहीं ले तो चलिए आयो वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों अगर हो तो लोग खाली कर लें ल्सकों बर लेते हैं तो हमने दोस्ते पूरा गिलास यहां पर बर लिया है अब बारें इस अंडे की तो अब हम इस अंढ़े को इसके अंदर नदलेंगे तो आप जाल दिया अब जाइसे 24 गंटे के लिए छोड़ देंगे और 24 गंटे बाद जो ने इस अंडे को विन्योगर के अंदर डुबो के रखा तो बार यह इसका रिजल्ट देखेने की तो हमारा इंतजार हो चुक है पूरा खतम और यह हम निकालते हैं अंडे को बाहर तो जैसा कि आप से भी लोग देख रहे हों कि ऐसा क्यों है तो मैं बता दूँ जो एक तरह क जैली जो होता है जैली उसकी तरह का ओगा इसका खूल होता है कहते हिये पच्ता नहीं है तो यह खूल जो है बिल्कुल सोस्ट होचुका है मैं आपको पारिया गुपार हो अंड़ा यहोश्टरैप में आ चुक है आप देखें कि उंगली से किस्ता आशानी से दब रहे हैं बिल्कुल ना तो जिस तरह उबले हुए अंड़े का छिलका अटाने के बाद जैली टैप में होता है उससे आप देख सकते हो किस तरह के फिंगर से नोर्मल राम से दब रहे हैं यह पूरा का पूरा अंड़ा एक जैली की तरह हो चुका है तो आप देखर होगे विनीकर के सा प्रफट क्या किया कैसा रेक्ट हुए कि अंड़े का खोल होता है जो बिल्कुल कहते हैं कि नहीं पचेगा वह उसको भी जमा मतलब पतला इतनी पतली प्रत बना दी कि अंड़े को भी जली टैप में बना दी है तो दोस्तों इसकी जो लेयर हमें से अराम से नाखुन की साह थोड़ा थोड़ा ओर ऊंवर उखाडते हैं जैसे कि आंड़ग एस सरा से उत छीलता आचिल्त नहीं जाता और आप दे इसके अंदर के जो पतली से लेयर हम आई साफ दिखने को मिल रही है तो हम इसे कोजिस करते पूरा उतारने की तो अई किरांच्को में देखके और हiyorsunक तो आपको लग रहा हो कि क्या हो देखो हलका सा दबाते अंडा टूट नहीं रही है बलकि ऐसा हो गया जिसरे मालों उबाला गया हो लेकिन उबला वह भी ना हो तो आज जैसे कि आप सब लोग देख सकते हैं विनेगर के साथ रहे के 24 गंटे में अंडे का क्या हल हुआ है तो यह देखो यह अंडे का छिलका जो किसी टाइम में पूरा हाड होता है आज यह कागज की तरह हो चुका है लेकिन 24 गंटे विनेगर के साथ तो आप देख सकते हो कि विनेगर कि अच्छे अच्छे को चीज को पिगला देता है मतलब गला देता है